हाई गाईज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल ब्यूटी एंड हैल्थ टीप्स फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा फेस पैक शेयर करने जा रही हूँ जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेहरे के काली धबों को दूर कर सकते हैं वो भी बहुत असान से तरीके से जहां दोस्तों यह होम रेमिडी बहुत है और इसे बनाना भी बहुत इजी है और इसमें जो मैं इंग्रीडियंट लूँगी वो भी आपके घर में आपकी किचन में बहुत असानी से मिल जाएंगे आपको फ्रेंड्स इस नुस्के को बताने से पहले इस होम र जानते हैं कि इस फेस पैक को हमने कैसे बनाना है और इसके लिए हमें क्या चाहिए कोफी जी हां दोस्तों यह वन शैशे हमें चाहिए और इसके साथ चाहिए हमें शूगर तो मैं पहले इसे खोल लेती हूँ फ्रेंड्स इसे बनाने के लिए हमें वन शैशे जो है वो सफि यह हमने वन शेशे लिया कॉफी का एंड हाफ टीस्पून मैंने अड़ किया यहां पे शुगर को अब इसमें मैं आड़ करूंगी ओलिव ओलिव ओल दोस्तों आप ओलिव ओल के बेनिफिट्स के बारे में तो बहुत अच्छे से जानते ही हैं कि ओलिव ओल कैसे हमारी स्कीन क के लिए फाइदेमंद होते हैं कैसे हमारे बालों के लिए बढ़िया है यह कैसे हमारी है अच्छे से मिंटेन रखता है तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके तो मैं इसमीं स्कुआड कर रही हूं olive oil के इस्तेमाल से आपकी skin पर glow आएगा और साथ-साथ olive oil आपकी skin के एजिंग effect को कम करता है यह मैंने 1 teaspoon ले लिया है friends यह face pack आपकी skin की जो dryness है उसे दूर करेगा और जो dead skin cells है उने भी repair करेगा इसे मैं आब अच्छे से mix कर लेती हूं आपकी skin पर glow लाएगा, आपकी skin जो tone है उसे healthy बनाएगा aging effect को कम करेगा, dark sports को दूर करेगा और साथ साथ जो fine lines होती है skin पर उसे भी ये दूर करेगा तो friends आपका ये face pack ready हो गया है ये देखिए, बहुत अच्छे से मैंने इसे mix कर लिया है friends ये देखिए, ये आपका face pack ready हो गया है ये एक तरह से scrubber का काम करेगा friends क्योंकि मैंने इसमें sugar add की है और sugar बहुत ही अच्छा scrubber माना जाता है बहुत natural तरीके से आपकी skin को clean करता है मैं आपको इसे apply करके भी दिखा देती हूँ थोड़ा सा अपनी head पर ये इस तरह से हम लेंगे इसे इस तरह से आपने circular motion में इससे massage करनी है आप friends इसमें olive oil की जगा पर coconut oil भी इस्तेमाल कर सकते हैं coconut oil से भी आपको benefit होगा नहीं तो अगर आपके पास olive oil है तो आप olive oil ही इस्तेमाल करें इस तरह से आपने circular motion में पहले massage करनी है अच्छे से cleaning करनी है क्योंकि ये बहुत अच्छा scrubber है ये बहुत अच्छा face pack का का काम करेगा scrubber का करेगा बहुत बढ़िया है ये तभी मैं आपको कहा रही हूँ कि ये home remedy बहुत ही effective है बहुत बढ़िया आपको result दिखेगा friends इससे आपने 5-7 मिनट तक इस तरह से massage करनी है और massage करने के लिए 10-15 मिनट तक आपने face पर इसे इसी तरह से छोड़ देना है जब ये अच्छे से सूख जाए friends तो आपने अपने face को थंडे normal पानी से wash कर लेना है आप चाहीं तो थंडा water ले सकते हैं या normal water ले सकते हैं किसी भी तरह के water से आप अपने face को wash कर जिए friends इस तरह से हमने massage करके इसे 10-15 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है उसके बाद जब आप देखेंगे इसे wash करेंगे तो आपको दिखेगा कि आपकी skin पर कितना glow आगया है और अगर आप इसे regular इस्तेमाल करेंगे तो आपके चहरे के काले निशान जो है काले धब्बे जो होते हैं वो बहुत जल्दी दूर हो जाएंगे डेली इस्तेमाल करने से आपको ज़दा benefit होगा friends इसके साथ साथ आपके चहरे पर glow लाएगा ये aging effect को कम करेगा glorious बनाएगा skin tone को healthy रखेगा तो friends अगर आपको मेरी ये home remedy पसंद आई हो तो please please like के बटन पर क्लिक करना ना भूले comment box पर जाकर comment जरूर कीजिए friends आपके किये हुए comment हमारे लिए motivation का काम करते हैं so friends पसंद आने पर अपने friends relatives के साथ share करना भी ना भूले thank you for watching, take care, bye bye